हेलो माई दियर बचावाटी तो वेलकम तो इस चैनल आज हम देखने वाले क्वेश्चेन नमबर टू स्टंडर्ड नाइन का सम्स चेप्टर नमर फॉस्ट है सो यहां पर देख लिजिए क्वेश्चेन में क्या दिया है यू नो देट 1 अपन 7 इकोल सो 0.142857 मुझे एक इवन पाट में अलड़ी दिया हुआ है तो solution के अंदर अगर मैं जाओ सो मैं पहले तो यह चीज़ लिख लूँगा सो 1 अपन 7 इकोल सो 0.142857 यह मैंने लिख लिया अब मुझे क्या बोला है कि यह सारी चीज़ की value find करनी है 2 अपन 7, 3 अपन 7, 4 अपन 7, 5 अपन 7 and 6 अपन 7 without actually doing the long division long division मुझे कुछ भी नहीं करना है फिर भी मुझे answer चाहिए चलिए देख ले ते किस तरीके से so अगर मुझे find करना है 2 अपन 7 तो 2 अपन 7 को मैं क्या लिख सकता हूँ 2 multiply 1 अपन 7 लिख सकता हूँ क्योंकि 2 अपन 7 तो 2 होता है so 2 multiply 1 अपन 7 की value मेरे पास already है वो क्या है 0.142857 और उसका बाब अब इन दोनों को जैसे ही multiply करेंगे तो आपको answer मिलेगा 0.285714 main focus करने की बायत क्या है यहाँ पे बार दिया हुआ है so यहाँ पे भी बार आएगा clear out है चलिए next देख लेते 3 अपन 7 so 3 अपन 7 करने के लिए 3 multiply 1 अपन 7 so 3 multiply 1 अपन 7 की जगा पर मैं यह value लग दूँगा 0.1428572 वीडियो लंबीना बने इसलिए मैं multiplication वाला हिस्सा cut out कर रहा हूँ आपको तो multiply करना आता ही है so multiply करके आपको answer लिखने है इधर तो आपका answer आएगा 0.428571 और उसके उपर लगाएंगे हम वाग उसी तरीके से हम next दूबला करने वागे 4 अपन 7 so 4 multiply 1 अपन 7 4 multiply 1 अपन 7 की जगा पर यह रिखूंगा 0.4 0.142857 उपर कर दो बार multiply करेंगे 0.57140 बार दन next वाला करो 5 अपन 7 same procedure पर हम focus करेंगे सिर्फ multiply करना है हमारे given वाले part को so इसका answer मिलेगा 0.714285 यह इसका answer रहेगा next वाला करेंगे 6 अपन 7 same procedure पर फोलो करेंगे 6 multiply 1 upon 7 so 6 multiply 0.142857 so आपको answer मिलेगा 0.85710 दन चैनल पर नहीं है तर सब्सक्राइब जरूर कर दिएगा मिलते नहीं वीडियो के साथ तब तक लिए गुडबाए